आपको शांति हो। आइए हम परमेश्वर के वचनों को मनन करेंगे, पढ़ेंगे। पहला कुरिन्थियों उसका पहला अध्याय एक से लेकर अठारह और दूसरा अध्याय उसका एक से लेकर चार। क्योंकि क्रूस की कथा नाश होने वालों के निकट मूर्खता है, परंतु हम उद्धार पाने वालों के लिए निकट परमेश्वर की सामर्थ्य है। क्योंकि लिखा है कि मैं ज्ञानवानों के ज्ञान को नाश करूंगा और समझदारों की समझ को तुच्छ कर दूंगा। कहाँ रहा ज्ञानवान, कहाँ रहा शास्त्री, कहाँ इस संसार का विवादी? क्या परमेश्वर ने संसार के ज्ञान को मूर्खता नहीं ठहराया? क्योंकि जब परमेश्वर के ज्ञान के अनुसार संसार ने ज्ञान से परमेश्वर को न जाना, तो परमेश्वर को ये अच्छा लगा कि इस प्रकार की मूर्खता के द्वारा विश्वास करने वालों को उद्धार दे। यहूदी तो चिन्ह चाहते हैं और यूनानी ज्ञान की खोज में है, परंतु हम तो उस क्रूस पर चढ़ाए हुए मसीह का प्रचार करते हैं जो यहूदियों के निकट ठोकर का कारण और अन्य जातियों के निकट मूर्खता है। परंतु जो बुलाए हुए हैं, क्या यहूदी क्या यूनानी, उनके निकट मसीह परमेश्वर की सामर्थ्य और परमेश्वर का ज्ञान है। क्योंकि परमेश्वर की मूर्खता मनुष्य के ज्ञान से ज्ञानवान है और परमेश्वर की निर्बलता मनुष्य के बल से बहुत बलवान है। हे भाइयों, अपने बुलाए जाने को तो सोचो कि न शरीर के अनुसार बहुत ज्ञानवान और न बहुत सामर्थी और न बहुत कुलीन बुलाए गए, परंतु परमेश्वर ने जगत के मूर्खों को चुन लिया है कि ज्ञान वालों को लज्जित करे, और परमेश्वर ने जगत के निर्बलों को चुन लिया है कि बलवानों को लज्जित करे, और परमेश्वर ने जगत के नीचों और तुच्छों को, वरन जो है भी नहीं उनको भी चुन लिया कि उन्हें जो है व्यर्थ ठहराए, ताकि कोई प्राणी परमेश्वर के सामने घमंड न करने पाए। परंतु उसी की ओर से तुम मसीह यीशु में हो, जो परमेश्वर की ओर से हमारे लिए ज्ञान ठहरा, अर्थात धर्म और पवित्रता और छुटकारा, ताकि जैसा लिखा है वैसा ही हो कि जो घमंड करे वो प्रभु में घमंड करे। पहला कुरिन्थी दो उसका एक से लेकर पाँच। और हे भाइयों, जब मैं परमेश्वर का भेद सुनाता हुआ तुम्हारे पास आया तो वचन या ज्ञान की उत्तमता के साथ नहीं आया, क्योंकि मैंने यह ठान लिया था कि तुम्हारे बीच यीशु मसीह वरन क्रूस पर चढ़ाए हुए मसीह को छोड़ और किसी बात को न जानूं। और मैं निर्बलता और भय के साथ और बहुत थरथराता हुआ तुम्हारे साथ रहा, और मेरे वचन और, और मेरे प्रचार में ज्ञान की लुभाने वाली बातें नहीं, परंतु आत्मा और सामर्थ का प्रमाण था। तो यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं कि पौलुस ज्ञान के विषय में बात कर रहा है और उसमें सामर्थ्य के विषय में भी बात कर रहा है। दोनों भागों में कुरिन्थियों एक का उसमें अठारह से लेकर इकतीस में और दूसरा अध्याय का एक से पाँच में हमें एक चीज़ देखने के लिए मिल रही है, वो है परमेश्वर का ज्ञान, परमेश्वर का सामर्थ्य। ठीक है, तो पहले अध्याय में जो ज्ञान और सामर्थ्य की बात यहाँ पर की गई है, वो इंसानों का जो ज्ञान है उससे परमेश्वर का जानकारी वो लोग नहीं ले पाए। परमेश्वर कैसा है, किस तरीके से है, वो लोग क्या किया उस ज्ञान से, जो दुनिया का ज्ञान है, ज्ञान दुनिया में तो परमेश्वर ने इंसानों को दिया ही है। जैसे सुलेमान लिख रहा है कि इंसान के हृदय में परमेश्वर ने अनंत ज्ञान को रखा हुआ है। सभोपदेशक में वचन है तीन का ग्यारह में कि वो तो भी ये जो ज्ञान है, अनंत काल का ज्ञान उत्पन्न तो किया है मनुष्य के मन के अंदर, फिर भी तो भी क्या है, जो परमेश्वर ने किया है वो आदि से अंत तक मनुष्य समझ नहीं सकता है। तो ये जो वचन है उसके हिसाब से यहाँ पर पौलुस भी यही समझा रहा है कि यहाँ पर इंसान लोग कितना अपने ज्ञान से परमेश्वर को समझ नहीं पा रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पर यशायाह का भी एक वचन वो समझा रहा है, उन्नीस और बीस में आप पढ़ोगे तो, कि मैं ज्ञानवानों के ज्ञान को नष्ट करूँगा और समझदारों की समझ को तुच्छ कर दूँगा। वो आपको यशायाह उनतीस में मिलेगा। तो बुद्धिमानों की बुद्धि नष्ट होगी और इनके प्रवीणों की प्रवीणता जाती रहेगी। तो उस ज़माने के जो इज़राइल की प्रजा थी, इज़राइल के यहूदियों के जो भी प्रजा थी, यहूदी प्रजा और तो प्रभु को मानती थी, मगर वो लोग ज्ञान में की वजह से ज़्यादा प्रभु का साथ खिलवाड़ करते थे उस सारे वचनों को और, और प्रभु के जो भी नियम कानून थे, कायदे थे, वो सारे के विरुद्ध में अपनी इच्छा हिसाब से, अपनी इच्छा से चलते रहते थे। तो यशायाह उन्नीस में भी बारह में लिखा है, अब तेरे बुद्धिमान कहाँ हैं सेनाओं के यहोवा ने मिस्र के विषय जो युक्ति की है उसको यदि वे जानते हो तो तुझे बताए। मतलब परमेश्वर ऐसा काम करके दिखाता था कि वो लोग सोच में पड़ जाते थे कि वो अपने विचारों से उसका कुछ नहीं, क्योंकि उनका घमंड अपने ज्ञानों में है। वही वो भी बात यहाँ पर पौलुस आगे समझा रहे हैं कि किसी को अगर घमंड करना चाहिए तो वो प्रभु में करना चाहिए। तो आजकल भी कई जगह में लोग अपने ज्ञान के हिसाब से कई चीज़ों को बोलते रहते हैं, वो हम यूट्यूब में भी देखते हैं और कई अपने कलीसियाओं में भी कई ऐसे लोग आ जाते हैं जो ठीक है हम प्रभु उनको आशीष करें, मगर कई ऐसे सवाल कर लेते हैं उत्पत्ति में से ये दिन के बाद वो दिन कौन सा था, फिर इसकी इस जगह में कितना समय था, ये सारी चीज़ें ठीक है, ये इंसानों को कसरत करवाती है दिमाग की, मगर उससे आत्मिक कसरत नहीं हो पाती। वही पौलुस यहाँ समझाना चाह रहे हैं। और पता नहीं उस समय के प्रचारकों में, में कोई ज्ञान की बातों को भी कहता रहता होगा, और इसकी वजह से कुरिन्थी कलीसिया में ये जो एक बहुत बड़ा भ्रष्टता घुस गया था। आप अगर पहले पहला कुरिन्थी आठवां अध्याय पढ़ोगे तो भी आपको पता चलेगा, उसके अंदर भी वो कह रहा है पहला कुरिन्थी आठवां अध्याय में अगर आप देखोगे पहला वचन में, अब मूर्तियों के सामने बलि की हुई वस्तुओं के विषय में हम जानते हैं कि हम सब, हम सबको ज्ञान है, ज्ञान घमंड उत्पन्न करता है, परंतु प्रेम से उन्नति होती है। तो वहाँ जो ग्रीक लोग थे वो कलीसिया में होने की वजह से उनकी कोई सोचों को उन्होंने पुरानी सोचों को पूरे पूरा छोड़ के पश्चाताप नहीं किया होगा। उद्धार भी पा लिया, दान वरदान भी पा लिया। इसलिए पहले वचन अध्याय में से हम हमारे बहन ने समझाया था कि तुम पवित्र हो चुके हो, और पवित्र का पवित्रता के विषय में उसको उनको समझाना पड़ रहा था, क्योंकि वो लोग बच्चे के जैसे ले नहीं पा रहे, अपने दिमाग को बीच में ला रहे। इसीलिए ये सारी चीज़ें पौलुस यहाँ पर समझा रहे हैं कि तुम ज्ञानवानों लोग क्या परमेश्वर की बातों को तुम समझ नहीं पाओगे, ऐसे करके वो समझा रहे हैं। तो कई लोग नहीं स्वीकार कर पाए, इसीलिए बोल रहे हैं तुम उन्हीं के रास्ते पर तुम मत आ जाना फिर से। पहले शुरू में तो विश्वास करने के टाइम पर उन्होंने ज्ञान नहीं यूज़ किया होगा, मगर उसके बाद ज्ञान का इस्तेमाल करने लगे, अपनी बुद्धि का, अपनी दिमागी जो अपना मन जो है। इसलिए यहाँ पर आगे देखोगे तो पहले जो, जो परमेश्वर लो, लोगों को इतना सुसमाचार दिया, समझाया, सब चीज़ें दिखाया यीशु मसीह के द्वारा, फिर भी वो किस वचन में लिखा है, क्योंकि जब परमेश्वर ने ज्ञान के अनुसार संसार ने ज्ञान से परमेश्वर को न जाना, परमेश्वर के ज्ञान के अनुसार जैसे परमेश्वर दिखाना चाहता है वैसे वो लोग नहीं देख पा रहे थे, अपने ज्ञान से वो नहीं कर पाए थे। वो हमने अभी सब उपदेश में भी पढ़ा तीन का ग्यारह में कि वो लोग नहीं कर पाए, बराबर। तो वो नहीं कर पाए तो हम इसीलिए इसकी वजह से वो नहीं समझ नहीं पा रहे हैं। तो इसलिए परमेश्वर को क्या अच्छा लगा कि इस प्रचार की मूर्खता के द्वारा विश्वास करने वालों को उद्धार दे। अभी मूर्खता, परमेश्वर की मूर्खता ऐसे भी आगे वो समझा रहा है पच्चीस में कि क्योंकि परमेश्वर की मूर्खता मनुष्य के ज्ञान से ज्ञानवान है और, और परमेश्वर की निर्बलता मनुष्य के लिए बल, बल से बहुत बलवान है। इसका मतलब ये नहीं परमेश्वर मूर्खता करता है या परमेश्वर निर्बल है। ये पौलुस उनकी समझने की निर्बलता या शरीर की निर्बलता की वजह से उनको समझा रहा है कि दुनिया के लोग ऐसे सोचते हैं परमेश्वर के बारे में कि परमेश्वर ऐसे क्या एक इंसान को क्रूस पे लटका दिया, सबकी जगह पर वो के एक कैसे मर सकता है, अपना हमारा कर्म तो हमें भुगतना पड़ेगा। हमारे भारत देश में भी कई लोग ऐसा बोलते हैं, जो ज्ञानी लोग ऐसा बोलते हैं, और जो अज्ञान है वो भी मतलब उस गवर्नमेंट में कुछ है, अपने तरीका कुछ ज्ञान उनके अंदर है, वो है भाई ये क्यों मारपीट नहीं किया, कुछ इतना सहन क्यों किया, ऐसे बुज़दिलों की जैसे क्यों रहा, ऐसे करके वो निर्बलता, बराबर। और ज्ञानी लोग क्या बोल रहे हैं कि ये ऐसे ऐसे कैसे हो सकता है एक इंसान सबके लिए मारा जाएगा, ऐसे करके भी लोग सवाल कर रहे हैं। वो ज्ञानी लोग बोल रहे हैं, मतलब जो दो दो तरह के लोग रह रहते होंगे, तो वो जो ज्ञान की बात कर रहे हैं और कोई आ, मतलब जो दोनों की अपनी अपनी ज्ञान सोच है कि भाई एक बोल रहा है ताकत क्यों नहीं दिखाया, ऐसे निर्बल क्यों रहा, और एक बोल रहा है ऐसे कैसे हो सकता है एक इंसान सबके लिए मारा जाए।
ऐसे करके लोग अपने घमंड की वजह से, अपने ज्ञान की वजह से, अपने अंदर कुछ सोच है उसकी वजह से नहीं स्वीकार कर पा रहे। जैसे अभी हम भी जब उनको सुसमाचार जैसे लोग, ऐसे लोग क्या बोलते हैं, अपनी अपनी सोच, ऐसे करके बात कर लेते, बात को फिरा देते हैं, उनको लगता है और हमें हमसे जीत नहीं पाएंगे, मतलब हम तो सच बोलते हैं, इसलिए कहाँ उनका तो कुछ भी दाल गलने वाला नहीं, कुछ चलने वाला नहीं हमारे सामने। तो जब हार जाएंगे तो क्या बोलेंगे, वो तुम्हारा तुम तुम तुम्हारा ऐसा सोच है, मेरा ऐसा सोच है, मैं अपनी जगह सही हूँ, तुम अपनी जगह सही हो। मगर यहाँ क्या लिखा है कि इसमें, क्योंकि जब परमेश्वर के ज्ञान के अनुसार संसार ने ज्ञान से परमेश्वर को न जाना, मतलब संसार परमेश्वर के अधीन नहीं होना चाह रहा है, संसार शैतान की हवा में चल रहा है। शैतान जैसे जैसे पतरस लिख रहा है कि पूरा संसार उस शैतान की हवा में है, उस बहाव में है, तो वो उसको उसमें गुलामी अच्छी लग रही है। परमेश्वर आज़ादी देना चाहते हैं और वो आज़ादी के लिए बस एक ही चीज़ करना है, नम्र होके अधीन होना पड़ेगा। परमेश्वर जिस रीति से समझाना चाहते हैं, ज्ञान देकर, खुद अपना आत्मा देकर जिस तरीके से समझाना चाह रहे, वो उनको नहीं लेना है। क्योंकि इंसान इतना भ्रष्ट हो चुका है, उसका दिमाग और वो सब आदम के ज़माने से, कि इंसान का मतलब मृत्यु ही है, समझ लो। एक मरी हुई चीज़, मरी हुई पशु या मरी हुए इंसान का बॉडी क्या कर पाएगा, डेड बॉडी क्या कर पाएगा। डेड बॉडी के अंदर एक दिमाग है, ठीक है, वो वो डेड बॉडी मतलब आत्मा, आत्मा भी जिंदा नहीं है इंसान का, मतलब बाइबल के हिसाब से आत्मा का संपर्क टूट गया है तो परमेश्वर से के जीवन से रहित है। आत्मा तो मर मरता नहीं है, मगर परमेश्वर के जो जीवन है, परमेश्वर के साथ जुड़ाव था उसका, वो हट गया हम आदम की गलती की वजह से। तो परमेश्वर की नज़रों में वो मरा हुआ है या फिर मृत्यु में बोल सकते हैं। अभी जितने भी लोग अविश्वासी वो मृत्यु में चल रहे हैं, क्योंकि उनका संपर्क जीवन के साथ नहीं है। जीवन मतलब स्वर्ग और परमेश्वर, परमेश्वर के साथ उनका संपर्क नहीं होने की वजह से ऐसे है। तो जो ज्ञानी लोग हैं, जो इस अपने ज्ञान की वजह से फंस रहे हैं, ऐसा समझा रहे हैं, इसलिए दोनों लोगों की बात कर रहे हैं। यहूदी तो चिन्ह मांगते हैं और यूनानी ज्ञान की खोज में रहते हैं। यहूदी को पराक्रम की ताकत की बातें चाहिए, बड़े बड़े सामर्थ्य काम चाहिए, और यूनानी लोगों को ज्ञान की बात करें। अभी के ज़माने के लोगों को देखेंगे तो जो एजुकेटेड लोग हैं वो बहुत ही घुमाने वाली तर्क बात और तर्क शास्त्र की बातें करते रहते हैं, फिलोसॉफी बोलते हैं। वो उसके फिलोसॉफी में फिट होगा तो, तो भी मसीह सही है, फिट नहीं होगा तो मसीह गलत है। इसलिए प्रभु का धन्यवाद, कई ऐसे लोगों को भी प्रभु ने खड़ा किया है जो ऐसे तर्क वितर्क करके भी उनको कैसे भी करके मसीह के पास लेके आ जाते, मगर सभी लोगों के लिए वो ज़रूरत नहीं है। तो और कई चिन्ह लोग यहूदी चिन्ह मांगते, वैसे इस ज़माने के जो कई ऐसी धार्मिक मान्यता वाले, कई ऐसे झूठे बातों में पड़े हुए लोगों को चमत्कार चाहिए, क्योंकि उनके जो गुरु लोग हैं, उनके जो सिखाने वाले हैं, वो कुछ ना कुछ ऐसी छोटी मोटी चमत्कार दिखाते रहते हैं। वैसे यहूदी लोगों में उस ज़माने में कई जादू टोना करने वाले, कई तरह की ऐसी बातों को करने वाले आज भी मौजूद है यहूदी धर्म में। वैसे हमारे यहाँ के कई धर्मों के अंदर ऐसी चीज़ें हैं। तो ये जो बातें हैं यहाँ पर यूनानी और यहूदी की बात ये समझा रही है कि इंसान अपना ज्ञान, कहने का एक ही मतलब यहाँ पौलुस समझाना चाह रहा है, अपना ज्ञान, अपनी बुद्धि, अपनी ताकत से जो डेड बॉडी हम कह रहे हैं, मतलब जिसका संपर्क परमेश्वर से नहीं है, जिस दिमाग का कुछ ताल्लुक नहीं है परमेश्वर से, मिट्टी है, उस मिट्टी में एक दिमाग है, उस दिमाग की बातों को लेते हुए, उस ज्ञान को लेते हुए, और जो शैतान के टच से की वजह से, शैतान के स्पर्श की वजह से भ्रष्ट हो चुका ज्ञान को लेकर परमेश्वर को समझना चाहते हैं, जो कभी नहीं हो सकता है। तो इसीलिए वो बोल रहे हैं हम तो उस क्रूस पर चढ़ाए हुए मसीह का प्रचार करते हैं जो यहूदियों के लिए ठोकर का कारण और अन्य जातियों के लिए मूर्खता है। ठीक है, तो अन्य जातियों के लिए मूर्खता है और यहूदियों के लिए ठोकर का कारण है, क्योंकि यहूदियों को लग रहा है ये हमारा मसीह नहीं है, और अन्य जातियों को क्या लग रहा है, मूर्खता लग रहा है। मतलब जो ज्ञान से बात कर रहे हैं वो अन्य जाति की बात हो रही है, सभी अन्य जाति में सभी लोग ऐसे नहीं है। तो वहाँ पर वो समझा रहे हैं कि ऐसी ऐसी बात हम आपको जो कह रहे हैं, जो मसीह का परमेश्वर की जो सामर्थ्य है, किसके लिए सामर्थ्य, वो भी आगे कह रहा है, देखो चौबीस, परंतु जो बुलाए हुए हैं क्या यहूदी या यूनानी, उनके निकट मसीह परमेश्वर की सामर्थ्य और परमेश्वर का ज्ञान है। किसके लिए? जो बुलाए हुए हैं, क्या यहूदी क्या यूनानी, सभी को बुलाया है, ऐसे बाइबल कहती है, किसी का भी नाश ना हो, इसलिए परमेश्वर सभी को बचाना चाहते हैं, बराबर। मगर बुलाए हुए हैं मतलब यहाँ पर कहने का मतलब अनटू विच आर कॉल्ड, मतलब वहाँ पर अगर आप इंग्लिश में देखोगे तो एक तरह से अपॉइंट किया हुआ, एक बुलाया हुआ, कुछ मकसद के लिए बुलाया हुआ व्यक्ति के बारे में बोला गया है। परमेश्वर को पता है कौन मेरे मकसद को पूरा करने के लिए इसका जवाब देगा, उस बुलाहट का जवाब देगा। तो हम लोग जवाब दे दिया। अभी आप इस वचन को सुन रहे हैं, इसका मतलब आप प्रभु जी को प्यार कर रहे हो, प्रभु ने आपको बुलाया है, उस बुलाहट को आपने ध्यान दिया। आप भले अभी गिर रहे हो, उठ रहे हो, जो भी हालत होगा, या फिर स्थिर हो, जो भी हालत है आपका, किसी भी हालत में हो, मगर अभी या नए हो पुराने हो, आप इस बातों को ध्यान में ले रहे हो, इस बातें आपको अच्छी लग रही है, इसका मतलब आप नया जन्म पाए हुए व्यक्ति हो, आपने क्रूस की बातों पर विश्वास, यकीन कर लिया, विश्वास कर लिया है। आपके लिए क्या है? सामर्थ्य और परमेश्वर का ज्ञान है। तो परमेश्वर को यह अच्छा लगा कि किसके लिए परमेश्वर को क्या अच्छा लगा? मनुष्य के ज्ञान से, मनुष्य का ज्ञान इंसान लोगों को परमेश्वर क्या दिखाना चाहते थे कि देखो मेरा जो ज्ञान है, मैं आपको, आपको मूर्खता लग रहा है, मगर मुझे यही पसंद है।
ये इसी से मैं कहूँ करूँगा, अपने बेटे को क्रूस पर चढ़ा के सभी के इंसानों के पापों को उस पर डाल डालकर परमेश्वर का वही सालों से तरीका है। बस इंसान का ज़माना बदलते बदलते इंसान अपने ज़माने के हिसाब से सोचते रहता है। ज़माने के हिसाब से, जमाने जमान के ज़माने के विद्वानों के हिसाब से इंसान की सोच बदलती रहती है, मगर परमेश्वर अटल है। वही यहाँ कहना चाहते हैं। याकूब भी ये समझा रहे हैं कि उसके अंदर आता हुआ परछाई भी नहीं है, मतलब वो अनवेरिएबलनेस, मतलब उसके अंदर वो कुछ परछाई नहीं पड़ सकती है। परमेश्वर हमेशा एक सा है। इब्रानी तेरह में भी लिखा हुआ है कि पिता क्या मसीह यीशु कल और आज और हमेशा एक जैसा ही है, वो बदलने वाला नहीं है। यही यहाँ समझा रहे हैं कि वहाँ पर उस मूर्खता जो है परमेश्वर के सामने, इंसानों के सामने परमेश्वर ने जो काम किया है यीशु मसीह को क्रूस पर बलिदान करके, वो इंसानों को मूर्खता लग रहा है, तो उससे क्या फ़र्क पड़ने वाला है। परमेश्वर का सामर्थ्य तो है ही, उसको कोई बदल नहीं सकता है। उस सामर्थ्य को कोई क्या नहीं कर पाएगा, उसका सामना नहीं कर पाएगा, उस ज्ञान को कोई बदल नहीं सकता। जो है जो है, वो बोल रहा है मैं जो हूँ सो हूँ, बराबर। छब्बीस में आप पढ़िए है भाइयों, अपने बुलाए जाने को तो सोचो कि न शरीर के अनुसार बहुत ज्ञान और न बहुत सामर्थ्य और न बहुत कुलीन बुलाए। यही जो हम शुरू में देख रहे थे, तो लोग उस ज्ञान के झांसे में आ रहे थे, इसलिए उनको आत्मिक बातों में बहुत ही डाउन देख दिखे जा रहे थे। कई हमारे भी यहाँ कई मैंने देखा ऐसे लोग जो है जो स्वच्छंदी या क्या बोलते हैं उसको, अपनी अपनी बुद्धि से अपनी सोच से चलना चाहते हैं, किसी की अधीनता में नहीं रहना चाहते। उनके घर में अगर हम जाते हैं, उनसे बातचीत करते हैं तो पता चलता है उनके विचार कलीसिया के विरोध में रहेंगे, मसीह के बातों के विरोध में रहेंगे। कई तरह की दोष लगाने वाली आत्माएं उनके अंदर रहती है, ये पास्टर वैसा है, वो पास्टर ऐसा है, ऐसे करके, या या फिर ये नहीं होगा तो ये पास्टर मुझे अच्छा लगता है, वो मुझे अच्छा लगता है, ऐसे पक्षपात करने वाले लोग, क्योंकि परमेश्वर का ज्ञान उनके अंदर काम नहीं कर रहा है। जैसे याकूब लिख रहा है, जो ऊपर से ज्ञान आता है वो कैसा है, निर्मल है, शुद्ध है, ऐसे करके वो समझा रहा है। वो बातों को वो नहीं समझ पा रहा है। जो ज्ञान परमेश्वर की ओर से आता है वो मिलाप कराने वाले धार्मिकता का फल मेल में मिलाप से साथ बोते हैं। वो जो ज्ञान ऊपर से आता है पहले तो पवित्र होता है और मिलनसार, कोमल और मृदुभाव और दया और अच्छे फलों से लदा हुआ है और पक्षपात और कपट रहित होता है। याकूब तीन का सत्रह। तो ये जो वचन है वो उसके हिसाब से उनके अंदर वो ज्ञान काम नहीं कर पा रहा था, इसलिए पौलुस को दुख के साथ लिखना पड़ रहा है कि तुम बुलाए जाने को तो सोचो, तुमको बुलाया गया है, तुम्हारे लिए सामर्थ्य है, ये ज्ञान है। वो लोग वो नहीं समझ रहे थे। जैसे हमारे बहन आपको कितना सर आपको लगा होगा ऐसे क्यों बोल रहे, पवित्र है ये सोचना है, हम पवित्र ऐसे सोचना है, तो यही हकीकत है। इस परमेश्वर की ओर से ज्ञान मतलब परमेश्वर की ओर से जो तैयारी किया, परमेश्वर ने जो आपके लिए तैयार कर रखे करके रखा आपका आत्मा में, नए नए ज़माने की भाषा के हिसाब से मैं बोल रहा हूँ, इंस्टॉलेशन करके रखा है, डाउनलोड करके दे दिया है, अंदर आपके आत्मा में दे दिया है उस चीज़ को, वही सामर्थ्य वही ज्ञान है। इसीलिए यहाँ पर वो भी लिख रहा है कि मसीह आपके लिए क्या है, ज्ञान है, अर्थात क्या है, धर्म, पवित्र, पवित्रता, छुटकारा, ठीक है, ये आपके अंदर है, अंदर आ चुका है। तीसवा वचन में लिखा है जो मैं कहा वो, तो वहाँ पर लिखा हुआ बातें हैं, वो कह रहा है कि भाई ये वहाँ आपके अंदर आ चुका है, मतलब आपके अंदर सब कुछ आ चुका, आ चुका है। आप क्यों बाहर दूसरों को बातों को, दूसरे की बड़ी बड़ी ये चानी चुपड़ी बातों के अंदर पढ़ रहे हो, उसकी वजह से आप भ्रष्ट हो रहे हो। आपके अंदर पवित्रता काम नहीं कर पा रहा है, आपके अंदर परमेश्वर का ज्ञान काम नहीं कर पा रहा है, उसकी वजह से पवित्रता, धर्म और छुटकारा दिख नहीं रहा है। आपके अंदर झगड़े हैं, सब तरह का व्यभिचार काम कर रहा है, और मूर्तियों के पास वालों के पास जाके बैठते हो, आपकी आँख में थोड़ा, आपका मन में थोड़ा भी सोच नहीं आ रहा है कि हम गलत जगह बैठे हुए हैं। आप देखिए आपके अंदर भी अगर दुनिया का ज्ञान आ जाएगा, आपको लगेगा मैं बाइबल का ज्ञान ले रहा हूँ। कई ऐसे भी लोग हैं जो बाइबल का ज्ञान लेते रहते, डिस्कस भी करते हैं, मगर मैंने देखा है वो लोग क्या करते हैं, कोई ऐसी जगहों में जाके बैठ जाएंगे, बोलते हैं उसमें कहाँ हमें उन लोगों को अच्छा दिखाना है, हमें लोगों को ठोकर नहीं खिलाना है, वहाँ पर बैठ के हम कुछ भी कर सकते हैं। फिर लोग कहाँ से मसीह में आने वाले, वहाँ जाके हम उसको मदद करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। कई चीज़ें ऐसी लोग आजकल ज्ञान के पीछे भागते भागते ये सब चीज़ें जो परमेश्वर को पसंद नहीं वो भी कर बैठते। वहाँ पर जैसे पहला कुरिन्थी आठ का पहला में ये लोग कर रहे हैं, मूर्तियों का चढ़ा हुआ चीज़ को खाने लगे। लो पता है उसमें कुछ होने वाला नहीं है, ज्ञान है इसीलिए ऐसा लग रहा है, अपना बुद्धि से चल रहा है, मगर उसकी वजह से दूसरा क्या होने वाला है वो नहीं समझ में आ रहा है ना। क्योंकि जो मृदु भाव, जो ज्ञान परमेश्वर का ज्ञान है, वो सब चारों ओर सोच के काम करता है। कई बार हम भी ऐसे गलतियां कर लेते हैं, चारों ओर सोच के हम अपने हिसाब से चलो कि उसमें क्या होने वाला है, अपने घमंड में ज्ञान, अपने जो पास ज्ञान है उससे घमंड कर लेते हैं। और परमेश्वर का जो ज्ञान है उसमें क्या होता है, परमेश्वर की ओर से घमंड आता है हमारे मुंह से, परमेश्वर के स्थान पर रह रहकर, मतलब परमेश्वर के जो बेटे के स्थान पर परमेश्वर का बेटा जैसे बोलेगा वैसे हम बोलेंगे। यीशु प्रभु कभी भी किसी के साथ ऐसे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, कभी भी कोई भी दुनिया की पाप और सोच के साथ वो मिक्स नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि उसका ज्ञान ऊपर से बोलता है, मेरा जो मैं जो कुछ पाया हूँ ऊपर से पाया हूँ, तुम यहाँ के हो, तुम यहाँ की बातें बोलते हो। यूहन्ना में अगर आप पढ़ोगे छः सात आठ में प्रभु यीशु डिबेट कर रहे हैं उनके साथ कि तुम क्यों समझ नहीं पा रहे हो, तुम देखो मेरा, मैं, मैं कहाँ से हूँ, तुम कहाँ से हो, तुम यहाँ के हो इसलिए यहाँ की बातें बोलते हो और यहाँ की सोच तुम्हारे अंदर यहाँ के हिसाब से चलते हो, मगर मैं वहाँ का हूँ, वहाँ जहाँ मैं जाता हूँ वहाँ तुम नहीं आ सकते हो, ऐसे करके प्रभु यीशु उनको बोल रहे हैं। तो वैसी बातों में ये विश्वासी लोग आ गए थे। हमारे विश्वासी भी इन दिनों में अगर आपके अंदर भी ऐसा कुछ आ गया है तो हम आपको बोलना चाहते हैं जल्दी से अपना इलाज कीजिए, जल्दी से अपने पहचान में बढ़िए। जैसे बहन ने इसके पहले वाला आप सुन लीजिएगा जो समझाया है, कैसे आप क्या पा चुके हो उसके ऊपर ध्यान देना है आपको। अपना पहचान में बढ़ना है, अपनी निजी पहचान, अपना बुलाहट को देखना। इसलिए बोलते हैं अपनी बुलाहट को तो सोचो कि कुलीनों को नहीं बुलाया गया है, मूर्खों को बुलाया गया। बोलते तुम पहले मूर्ख ही तो थे, इसलिए तो तुम विश्वास कर लिया है, मूर्ख को चुन लिया कि ज्ञानवानों को लज्जित करे सत्ताईस में, और परमेश्वर के ने जगत के निर्बलों को चुन लिया कि बलवानों को लज्जित करे। परमेश्वर ने जगत के नीचे और तुच्छों को वरन जो है भी नहीं उनको भी चुन लिया कि है उन्हें क्या जो है उसको व्यर्थ ठहरा है। वो लोग को पता चले हम गलत है, परमेश्वर सही है। परमेश्वर ने देखो ये धूल में से भी इंसान को खड़ा कर दिया। ऐसे उनके घमंड को तोड़ने के लिए परमेश्वर ने किया ताकि कोई प्राणी परमेश्वर के सामने घमंड न करने पाए। उनतीस में लिखा है। तो वैसे ही आगे वो समझाते जा रहा है, बोलता है मसीह जो है तुम्हारे लिए ज्ञान ठहरा है। The Christ is a wisdom, बराबर। मसीह क्या बना है तुम्हारे ज्ञान, सोफिया विजडम मतलब एक प्रकाश, विजडम जो तुम्हारी आंखों को खुलनी चाहिए, आत्मिक आंखें खुलेगी तो विजडम है। और वो तुम्हारे लिए क्या है, धर्म है, मतलब धार्मिकता, बराबर। वहाँ पर राइचियसनेस शब्द इस्तेमाल किया गया है, तिकियोनोस, मतलब वो तुम्हारे लिए क्या है, न्याय है, धर्म है, पवित्रता है, छुटकारा है। ये सब चीज़ें हमारे ज़िंदगी में ज़रूरी है। स्वर्ग में स्थान पाने के लिए सारी चीज़ें हमारे अंदर नहीं होगा तो हम स्वर्ग तक कैसे पहुंच पाएंगे? उसके लिए क्या चाहिए हमें? हर बार मसीह की उस बातों को हमें सोचते रहना है, मसीह की पहचान को समझना है, मसीह का स्थान को समझना है, मेरे अंदर मसीह कौन है। इसलिए बोलते तुम मसीह में हो, हम मसीह के अंदर है, मसीह हमारे अंदर है। उस मसीह को हमें ध्यान देना पड़ेगा। उसको छोड़ जो कुछ भी बात हम करते हैं वो सारी व्यर्थ बातें हैं। यही आगे दूसरा अध्याय के अंदर पौलुस समझाना चाह रहे कि मैं जब आया था तब मेरे पास ज्ञान कौन सा था, मेरा खुद का ज्ञान नहीं था, बराबर। क्रूस का, क्रूस पर चढ़ाए हुए मसीह को छोड़ किसी बात को मैं नहीं जानता हूँ, वैसे मैंने सोचा था। मतलब पहली बार जब वो प्रचार कर रहा था तो पहली बार वो चाहे तो इतनी सारी भीड़ और इतने सारे ग्रीक लोगों को मिलते हुए कई कहानी बोल सकता था, कई चीज़ों को कह सकता था। शुरू में कई एक एक, एक जगह पर उसने कहा भी था कि ऐसे ऐसे, मगर वो आखिर में ले तो लेके लेके तो गया कहाँ तक, क्रूस की बातों को ही लेके जाता था। तो वो यही बोल रहा है कि मैं ये कैसे आया था, निर्बलता और भय के साथ, और बहुत थरथराता हुआ था, बराबर। प्रेरितों के अठारह में लिखा, और प्रभु ने एक रात दर्शन उसे पौलुस से कहा मत डर, वरन कहे जा और चुप मत रह। ऐसे करके वहाँ पर उस हालत भी उसकी ख़राब थी और उस ऊपर से परमेश्वर का वचन है, उनको प्रचार, उसको प्रचार करना था कि मैं कहीं जो मुझे बोला है उससे विपरीत में ना प्रचार करूँ, मुझे जो करना है वही करना है। उस हालत उसकी ख़राब भी थी, सताव चल रहा था उसके ऊपर, लोग परेशान कर रहे थे, उसके बीच में वो जाके ऐसे प्रचार कर रहा है और वो क्रूस पर चढ़ाए हुए मसीह को छोड़ दूसरा किसी की बात को प्रचार नहीं कर रहा था। बोलता है मेरी बातें लुभाने वाली बातें नहीं थी, परंतु आत्मा और सामर्थ्य का प्रमाण था।
आत्मा और सामर्थ्य का प्रमाण मतलब जो बोलता था यीशु मसीह जो क्रूस पर चढ़ा हुआ है तुम्हारे पाप अपराधों को क्षमा करेगा, तुम्हें छुटकारा दिलेगा, तो दुष्टात्माएं भागती थी और बीमारियां ठीक होते थे। और उनके उसके भाषण में, उसके प्रचारों में लोगों के अंदर कन्विक्शन होता था, लोग अपने पापों को कबूल करते थे, अपने गंदे काम को छोड़ने के लिए मजबूर हो जाते थे। तो ये जो प्रचार है ये है सामर्थ्य। जब आप बोलते हो मसीह आपसे प्यार करता है, आपके जीवन को सुधारना चाहते हैं, आपसे बहुत प्यार प्रेम करना है और आपके अंदर की सारी खराबियों को उसने अपने ऊपर ले लिया है, उसने विजय हासिल किया है, वो आपके लिए जिंदा है, वो आपके लिए मुर्दों में से जिंदा हुआ है, आपके लिए आया है। ऐसे करके अगर आप बोल रहे हो तो उस आपके अंदर रहा हुआ पवित्र आत्मा जब आप बोलते हो तो वो सामने वाले ऑडियंस के अंदर काम करना चाहिए, वो करता है। मगर इंसान जब अपना ज्ञान छोड़ देगा, एक वधस्तंभ में ये क्रूस की जो बातें हैं जो इंसानों के लिए मूर्खता लगती है, कुछ भी लगे उनको, हम बोलेंगे उनके आत्मा में जाएगा, उनके मन में जाएगा, उनके जीवन को परिवर्तित करेगा। हालेलुया। इसलिए वो बोलता है आत्मा और सामर्थ्य का प्रमाण था। अब जब आप बोलते हो तब कौन प्रमाण देगा? परमेश्वर का सामर्थ्य जो यीशु मसीह को मुर्दों में से जिंदा किया वो सामर्थ्य, और आत्मा जो पवित्र आत्मा जो आज प्रचारकों के साथ, प्रभु के प्रेरितों के साथ, प्रभु के सारे दास संतों, सभी लोग विश्वासियों, सभी के अंदर जो पवित्र आत्मा दिया गया वो आत्मा की बात, उसका प्रमाण, वो आप बोलते हो तब वो साथ देता है। हमने कई बार उसका अनुभव किया जहाँ हम गए हैं प्रचार करने के लिए, तो वो सामर्थ्य जो परमेश्वर का है वो कार्य करता था। इसलिए कि तुम्हारा विश्वास मनुष्य के ज्ञान पर नहीं परंतु परमेश्वर की सामर्थ्य पर निर्भर हो। तो परमेश्वर का सामर्थ्य जो है, परमेश्वर की बातें जो है, परमेश्वर का सामर्थ्य क्या होना चाहिए, हमारे द्वारा काम करना चाहिए, तभी तो इंसान के अंदर छुटकारा काम करेगा, तभी तो इंसान के अंदर शांति काम कर पाएगी, इंसान के अंदर आनंद आएगा, स्वर्ग की बातों का अनुभव कर पाएगी। तो जो लोग प्रचार कर रहे हो, जो लोग विश्वासी है, दोनों के लिए एक ही बात है। हमारा ज्ञान का जो आधार है, हमारी जो किसके ऊपर हमें निर्भर होना है, परमेश्वर के सामर्थ्य के ऊपर। हमारा ज्ञान मनुष्य का ज्ञान नहीं होना चाहिए। हमें बार बार चेक करना पड़ेगा इन दिनों में कि हम सही जा रहे हैं, हमारा ज्ञान परमेश्वर का ज्ञान के साथ मैच हो रहा है कि नहीं, कि फिर यशायाह में लिखा वैसे हो रहा है, यशायाह पचपन का नौ में, क्योंकि यहोवा कहता है मेरे विचार तुम्हारे विचार एक समान नहीं है, न तुम्हारी गति और मेरी गति एक सी है, क्योंकि मेरी गति और तुम्हारी गति में और मेरे तुम्हारे सोच विचारों में आकाश और पृथ्वी का अंतर है। आप चेक कर सकते हो। अगर आप आत्मा और सामर्थ्य को काम करने दोगे तो ज़ीरो प्रतिशत भ्रष्टता रहेगा, थोड़ा भी भ्रष्टता दुनिया की सोच आपके अंदर एंटर नहीं कर पाएगी।
अगर आप उस आत्मा और सामर्थ्य की बातों को छोड़ दिया, अर्थात जो प्रभु ने आपको दिया है उसको छोड़ आप कुछ अपने हिसाब से घमंड के साथ अपना ज्ञान, अपनी बुद्धि को थोड़ा भी ध्यान दिया तो वो मिक्स हो जाएगा। फिर ये कुरिन्थी लोगों के जैसे आपको भी परेशानी झेलना पड़ेगा। इसलिए पौलुस को ये सारी चीज़ें बोलना पड़ा। तो आइए हम प्रार्थना करें ताकि परमेश्वर हमारे जीवनों में जिस ज्ञान की हमें आवश्यकता है, जिस सही ज्ञान, सही सामर्थ्य वाला बातें, प्रभु का बात को सुसमाचार, सही सुसमाचार, वो हमारे अंदर काम करे, ना कि दुनिया की भ्रष्ट बातों के साथ, दुनिया की सोच के हिसाब से का जो भी सुसमाचार है वो काम नहीं करना है। आइए हम प्रार्थना करेंगे। परमेश्वर पिता, हमारे भाई बहनों जो भी सुन रहे हैं इस वचनों को, इस रिकॉर्डिंग के द्वारा माध्यम से परमेश्वर सभी को हम आशीष करते यीशु के नाम से। इनके जीवनों में जो वचन की बातों को जो जो कमी है, जो पहचान में अपनी बातों, अपने विषय में जो जो उसको जानकारी होनी चाहिए, मन की आंखें ज्योतिर्मय हो जाए प्रभु, हालेलुया, ताकि आपकी प्रभु परमेश्वर उसकी बुलाहट को जान ले। हालेलुया। कुरिन्थी लोगों के जैसे जो शुरू में वो लोग थे वैसे पीछे पटना भटक ना जाए दुनिया की ज्ञान की बातों से, लोगों की जानी झुपड़ी बातों से, मगर प्रभु आपके उस हाल बुलाहट को समझे, उसको जाने, आपके उस मिरास को समझे और परमेश्वर जो सामर्थ्य मसीह को मुर्दों में से जिंदा किया उस सामर्थ्य को जाने, ताकि परमेश्वर हमेशा आज़ादी में चल पाए, सामर्थ्य में चल पाए, अनुग्रह में चल पाए। आपके हाथ में सौंप देते हैं। प्रार्थना मसीह यीशु के नाम से मांगते पिता, आमीन।